वेल्कम्म तो एवर्रवन पंच भूतों या महा तत्वों के नाम से जाना जाता है ये शरीर, धर्ती, ये स्रिष्टी और ब्रह्मान ये सभी इन पांच तत्वों का ही खेल है शरीर कुछ इस तरह बनाएं कि इस शरीर का 72 प्रतिशत जल है लगभग 12 प्रतिशत धर्ती 6 प्रतिशत वायू है, 4 प्रतिशत अगनी है और बाकी सब स्पेस या आकाश है आपके शरीर में ये पांच तत्व जिस तरह बरताव करते हैं उसी के अनुसार सब कुछ तै होता है भूत यानि तत्व, भूत शुद्धी यानि तत्वों की विक्रिती से मुक्त हो जाना या तत्वों को शुद्ध करना जिसका मतलब है भूत यक प्रकृती से मुक्त होना आजकल शारीरिक और मनोवैग्यानिक प्रक्रियाओं ने ज्यादतर इंसानों को पूरी तरह से जकड रखा है हम जिसे अपना शरीर कहते हैं उसे हमने इकठा किया है हमारे दिमाग में जो कुछ चल रहा है वो उन यादों पर आधारित है जिने हमने इकठा किया है इन दोनों के बीच आप क्या है और आपके अस्तित्व की मूल प्रकृती क्या है ये पूरी तरह से खो गया है अगर आप ऐसे आयामों तक जाना चाहते हैं जो अभी आपके अनुभव में नहीं है वो आयाम जो mystical या गूड माने जाते हैं तो सबसे पहले हमें पाँच तत्वों को शुद्ध करना शुरू करना होगा ताकि इनकी शुद्धता के कारण आप ये अंतर साफ साफ जान पाएं कि क्या भौतिक है, क्या मानसिक है और किस चीज का वास्तव में अस्तित्व है आज ठोस सबूत मौजूद हैं जो बताते हैं कि पानी की भी अपनी आदाश्त होती है पानी के स्त्रोत के आसपास जो कुछ भी होता है, वो किसी न किसी तरह जल के अणूओं में स्टोर हो जाता है पानी को कुछ लोग फ्लूइट कम्प्यूटर भी कह रहे हैं इन पाँच तत्वों में जल का सबसे ज्यादा महत्व है क्योंकि इस शरीर में 72 प्रतिशत जल है अगर हम पीने वाले पानी पर परियाप्त ध्यान दें बात केवल पानी के साफ होने या बैक्टीरिय से मुक्त होने वगरे की नहीं है पर इसे कैसे रखा गया है आप इसे किस तरह के बरतन में रखते हैं कैसे रखते हैं कैसे चूते हैं कैसे उसे उठाते हैं क्योंकि आज ऐसे बहुत से वैग्यानिक सबूत मौजूद हैं जो आपको बताते हैं कि एक विचार एक भावना एक स्पर्श ये चीजें पानी के मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को बदल सकती हैं और इस बात पर गहरा असर डालती हैं कि ये पानी आपके शरीर के भीतर कैसे बरताफ करेगा आपको समझना होगा कि ये कोई सामान या वस्तू नहीं है आप जीवन बनाने वले तत्व के साथ काम कर रहे हैं जल जीवन है बात बस इतनी है कि ये अभी आपके बाहर है इसके पहले कि ये आपके अंदर जाता है आप इसके साथ कैसे पेश आते हैं अगर आप पानी को धातू के बरतन में रखते हैं बहतर होगा अगर ये तांबा या तांबे की मिश्रधातू हो और रोज इसे किसी जैविक सामगरी से मांचते हैं, इसे ऐसी जगह पर रखते हैं जहां ये दूसरी चीजों और गंधों से अचूता रहे, इसके आसपास पर्याप्त जगह हो और जब आप इसे उठाएं, आप इस बरतन को अपने हाथ में एक तरह के आभार और सम्मान के साथ थामें, उसके बाद इसे पीएं, क्यूंकि ये जीवन बनाने वाला पदार थे, आप देखेंगे कि ये आपके सिस्टम के अंदर कितने चमतकार कर सकता है, अच्छी सेहत और संभाव इसका एक कुदरती नत उसकी अपनी एक समझ और यादाश्ट है, तो भले ही आप किसी कॉंक्रीट जंगल में रहते हों, ये जरूरी है कि आप उस धरती के साथ संपर्क में रहें, जिस पर आप रहते हैं, अपने लिए कुछ ऐसे तरीके बनाएं, जिससे आप उस मिट्टी के, धरती के उस भाग से संपर्क बनाएं, जिस पर आप रहते हैं, अपने नंगे हाथों और पैरों से, विशेश रूप से हथेलियां और पैर के तलवे, अगर वो रोज धरती के संपर्क में आते हैं, भले ही कुछ मिंटों के लिए, तो आपके शरीर में एक तरह का तालमेल आ जाएगा, धरती के संपर्क में रहने से, अगर आप अपने बगीचे में नंगे पैर कुछ मिनिट बिता सकें, पेड़ पौधों को अपने हाथों से छुएं, क्योंकि यही आपके जीवन का आधार है, हर जीवन, आपका और दूसरे सभी जीवों का जीवन इस धरती से उपजा है, इ आलांकि वायू आपके शरीर के तत्वों का केवल 6 प्रतिशत है, पर ये मिनट दर मिनट होने वाली लेंदेन के हिसाब से बहुत जरूरी है, आप किस तरह की हवा सांस में लेते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है, और इसे सब जानते हैं, पर ये भी उतना ही महत्वपू कि आप कैसे सांस लेते हैं, और कितनी सजकता के साथ सांस लेते हैं, खास कर जो लोग बड़े शहरों में रहते हैं, आप किस तरह की हवा सांस में ले रहे हैं, ये आपके हाथ में नहीं हैं, तो बहतर होगा कि कम से कम कुछ मिन्टों के लिए पार्क में टह लें, या जील नदी के किनारे, या आपके आसपास जो भी जगा हो, खास कर अगर आपके बच्चे हैं, तो ये जरूरी है कि आप उन्हें महीने में कम से कम एक बार शहर से कहीं दूर लेकर जाएं, जहां प्रकृती अपने शुद्ध रूप में हो, जहां वो कोई छोटी पहाडी चड़ कर सकें, या किसी नदी में तैर सकें, कोई प्राकृतिक चीज जिससे वो प्राकृती से जुड़ सकें, और कुछ ऐसा करें, जिससे उनकी सांस सक्रिय ढंग से चले, ये केवल एरोबिक एक्सरसाइज के लिए नहीं है, चूँकि हवा लगातार अंदर वाहर होती रहती है, आपके शरीर की कुदरती समझ इस बात का ध्यान रखेगी, कि जब इसे वायू शुद्ध और जीवन लगती है, तब ये शरीर अलग तरह से सांस लेने लगता है, आप इसे देख सकते हैं, और ये आदान प्रदान होगा, शरीर के अंदर सफाई होगी, क्योंकि सांस में के कि आप अपनी सांस को सक्री स्थिती में लाएं, जरूरी एक्टिविटी करके, आपको बहुत ज्यादा ठकाने वाली एक्टिविटी नहीं करनी है, बस आपकी सांस गहरी होनी चाहिए, सामान इसे थोड़ी गहरी, कुछ समय तक सांस ऐसी होनी चाहिए, खास कर बढ़ते ब इधर में ही अपनी सांस की शुधी के लिए एक यौगे का भ्यास कर सकते हैं, जिसे नाड़ी शुधी कहते हैं, आपके शरीर के पांच ततों में चार प्रतिशत अगनी होती है, आपके भीतर कैसी अगनी जलती है? क्या ये लालच की अगनी है, या नफरत की, नाराजगी की, गुसे की, वासना की, प्यार की, या करुना की अगनी है? अगर आप इसका ध्यान रख सकें, तो एक बार फिर आप शारेरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे, आप एक संतुलित और उलास से भरे इंसान बन जाएंगे, अपने भीतर की अगनी को शुध करने के लिए एक सरल प्रक्रिया ये है, कि आप हर रोज थोड़ी प्रकाश अभी भी शुध है, इसका पूरा उपयोग करें, अगर आप अगनी का उपयोग करना चाहें, तो आप बिना किसी तेल के तिनकों या लकडी से आग जला सकते हैं, और अगनी के सामने मूँ करके खड़े हो सकते हैं, दोनों हाथ खुले रखें और आखें खुली कम से कम तीन मिनिट तक अगनी के पास रहें, और फिर उसकी ओर अपनी पीट करके अपनी रीड की हड़ी पर रोशनी पढ़ने दे, इससे आपका आभा मंडल शुध होगा, और आपके तंत्र को एक नया जीवन मिलेगा, इस तरह बाहर की अगनी से संपर्क बना कर अंदर क अगनी को नय सिरे से जगाया जा सकता है, भारत में अगनी के साथ किये जाने वाले सभी अनुष्ठानों का यही आधार है, अगर आपके लिए आग जलाना व्यावहारिक तोर पर संभव न हो, तो कम से कम तेल या घी का दीपक जला लें, दीपक जला कर उसके आस पास रहे पहले उसके आगे बैठें और फिर पीड घुमा कर बैठें, ताकि अगनी तत्व आपके भीतर नय सिरे से जाक सके। पाँच्वा और सबसे अधिक विस्तार रखने वाला तत्व है आकाश या एथरिक स्पेस। इसमें खास तरह की प्रग्या होती है, आकाशे ये प्रग्या आपके अंदर कैसे पेश आती है, उसी से आपके जीवन की प्रकृती तय होती है। आपके जीवन की प्रकृती, क्वालिटी और शक्ती इसी बात से तय होगी कि इस आकाशी प्रग्या तक आप कितनी पहुँच पा सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा, पाँच तत्वों में ये तत्व सबसे अधिक विस्तार वाला है। मतलब इसकी कोई सीमा नहीं है, पानी केवल उतना ही है, केवल उतनी ही वायू है, उतनी ही धर्ती है, उतनी ही अग्नी है, पर आकाश एक असीम संभावना है। अगर इस असीम संभावना तक आप पहुँच बना सकें, तो आपका बोध और समझदारी दोनों बढ़ सकते हैं। आकाश या आकाशी प्रग्या तक पहुँच को बढ़ाने के लिए, आप एक आसान सी प्रक्रिया कर सकते हैं। सुर्योदय के बाद, इसके पहले की सुर्य 30 डिगरी कोरण को पार करें। आप एक बार आस्मान की ओर देखें और आकाश को प्रणाम करें। आपको और इस ग्रह को थाम कर रखने के लिए। जब सूरित 30 डिग्री को पार कर ले, दिन में किसी भी समय उपर देखकर फिर से प्रणाम करें सूरज ढलने के बाद, ढलने के 40 मिनिट के अंदर आकाश की और देखकर फिर से प्रणाम करें आप उपर बैठे किसी कालपनिक भगवान को प्रणाम नहीं कर रहें आप उस आकाश को प्रणाम कर रहे हैं, जिसने हमें इस जगा पर थाम रखा है अगर आकाश आपकी जीवन उर्जा को सहयोग देने लगे, तो जीवन जादुई तरीके से घटित होगा आपके पास एक ऐसी समझ आ जाएगी, जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा